sin of pi by 3 plus sin inverse minus 1 बटा 2 का मान ग्याद कीजिए यहां इस प्रशन में हम देखते हैं कि हमें जो मान निकालना है वो है sin of pi by 3 plus sin inverse minus 1 बटा 2 का अब हम जानते हैं कि sin inverse minus sin inverse x के बराबर होता है तो sin inverse minus 1 बटा 2 minus sin inverse 1 बटा 2 के बराबर होगा तो हम इसको क्या लिख सकते हैं कि यह मान हो गया sin of pi by 3 minus sin inverse 1 बटा 2 के बराबर चुकि हमारे पास सूतर है sin inverse minus x minus sin inverse x के बराबर होता है अब हम sin inverse 1 बटा 2 का मान जानते हैं pi by 6 होता है तो यह मान हो गया sin of pi by 3 minus pi by 6 क्योंकि sin inverse 1 बटा 2 का मान pi by 6 के बराबर होता है अब pi by 3 minus pi by 6 इस पश्ट है pi by 6 होता है तो यह मान हो गया sin pi by 6 अर्थात 1 बटा 2 के बराबर तो इस परकार हमने सूतर का प्रियोग किया कि sin inverse minus x बराबर minus sin inverse x के बराबर होता है तो हमने इस सूतर के प्रियोग से sin inverse minus 1 बटा 2 को minus sin inverse 1 बटा 2 लिख दिया और अभिष्ट मान प्राप्त कर लिया जो की 1 बटा 2 के बराबर है यदि a बराबर एक आव्यू है 2, 4, minus 3, 2 और b बराबर आव्यू है 1, 3, minus 2, 5 तो 2a minus b ग्याद कीजिए हमें ग्याद करना है 2a minus b हमें आव्यू a पता है और आव्यू b पता है तो हम यहाँ a और b के मान रख देते हैं तो 2a minus b बराबर होगा 2 गुणा आव्यू a अर्थात 2, 4, minus 3, 2, minus आव्यू b अर्थात 1, 3, minus 2, 5 अब हम जानते हैं कि 2 का गुणा आव्यू में प्रतेक अव्यूव से होगा अर्थात यह मान हो जाएगा क्या हमान हो जाएगा 2 into 2, 4, minus 1 2 into 4, यानि 8, minus 3 2 into minus 3, अर्थात minus 6 minus और minus प्लस हो जाएगा तो plus 2, और 2 into 2, अर्थात 4, minus 5 के बराबर तो हमने क्या किया प्रतेक अव्यूव को 2 से गुणा किया और उसे जो आव्यूव बी है उसके संगत अव्यूव से घटा दिया तो इस परकार हमने 4 minus 1 जो प्राप्त किया है वो इस परश्ट है 3 के बराबर है 8 minus 3, 5 के बराबर है minus 6 plus 2 minus 4 के बराबर है और 4 minus 5, 1 के बराबर है तो इस परकार हमने 2A minus B का मान प्राप्त कर लिया जोकि 3, 5, minus 4, 1 के बराबर है यदि A बराबर 2-4-3 तथा B बराबर है आव्यू 2-4-8 तो A B डैश ग्याद कीजिए हम यहां देखते हैं कि जो A है वो एक पंग्ती आव्यू है एक row matrix है जबकि B जो है वो एक stump आव्यू है column matrix है तो गुणा में इसपष्ट है कि 2-4-3 जो है वो 2-4-8 से गुणा होगा संगत अव्यूबों से गुणा होगा और हम क्या प्राप्त करते हैं हम प्राप्त करते हैं कि A B बराबर 2-4-3 गुणा 2-4-8 अर्थात यह मान क्या हो जाएगा 2 गुणा होगा 2 से तो 2 गुणा 2-4 गुणा होगा-4 से तो-4 गुणा-4 प्लस करके 3 गुणा होगा 8 से तो प्लस 3 गुणा 8 अर्थात इसमें एक अव्यव होगा जिसका मान यह है तो इसे कल्कुलेट करते हैं कल्कुलेट करने से यह मान हो गया 4 प्लस 16 प्लस 24 अर्थात 44 के बराबर तो A B जो आव्यू है उसमें एक अव्यव है और वो 44 है अब यदि हमें A B डैश ग्याद करना है तो A B डैश से अभी प्राय क्या होता है A B डैश से अभी प्राय होता है कि हमें परिवर्थ मैट्रिक्स ग्याद करना है और उसके लिए हमें रो को कॉलम में और कॉलम को रो में बदलना है परन्तु यहां एक ही अव्यव है जो की 44 है इसलिए A B डैश का मान 44 के बराबर है तो हमने A B डैश ग्याद कर लिया A B डैश बराबर 44 ग्याद कीजिए integration of under root X plus 1 बटा under root X का whole square dx का यहां हम सूत्र का प्रियोग करेंगे हमें ग्याद है हमें दिया गया है under root X plus 1 बटा under root X का whole square dx का समा कलन हमें ग्याद करना है तो a प्लस b का होल स्क्वाइर होता है a स्क्वाइर प्लस b स्क्वाइर प्लस 2a b तो यह मान हो जाएगा यदि हम पूर्ण वर्क कर दें यदि हम स्क्वाइर कर दें तो यह मान हो जाएगा x प्लस 1 बटा x प्लस 2 dx इसका समा कलन तो x का समा कलन हम जानते हैं x का समा कलन होगा x square बटा 2 1 बटा x का समा कलन होता है 1 बटा x dx का समा कलन होगा log mod x और 2 का समा कलन होगा integration 2 dx का मान होता है 2 x के बराबर तो यह मान हो गया x square बटा 2 अर्थात x का समा कलन x dx integration integration x dx होता है x square बटा 2, integration 1 बटा x dx होता है log mod x base e, integration 2 dx हो गया 2x के बराबर, plus c जो की समा कलन का अचरांग है, तो इस परकार हमने दिये गए समा कलन को ग्याद कर लिया, जो x square बटा 2, plus log mod x base e, plus 2x, plus c के बराबर है, अवकल समीकरण dy by dx बराबर 2x बटा y square का व्यापक हल गयात कीजे, यहां हमें दिया गया समीकरण क्या है, dy by dx बराबर है 2x बटा y square, तो हम इस समीकरण को, हम किस परकार से लिखते हैं, कि चरों को प्रथक कर लेते हैं, y के, जो चर y के हैं, वो पद एक तरफ ले आते हैं, और x के पदों को दूसरी तरफ ले जाते हैं, तो यह समीकरण हो गया, y square dy बराबर 2x dx के बराबर, अब हम दोनों पक्षों में समा कलन करते हैं, तो समा कलन करने से क्या हो गया, integration of y square dy बराबर integration 2x dx के बराबर है, तो y square dy integration क्या हो जाएगा, यह मान हो जाएगा, y cube बटा 3, और 2x dx का मान हो जाएगा, दो तो अचर है, बहर आ जाएगा integration के, x का जो समा कलन होगा, वो होगा x square बटे 2, प्लस c dash, जहां c dash हमने मान लिया, समा कलन में अचरांग है, तो अब हम इसे सरल करते हैं, तो सरल करने से हमें मिलेगा y cube बटा 3, बराबर है x square प्लस c dash, अर्थात, यदि हम वजर गुना करें, तो वजर गुना से ये मान हो गया, y cube बराबर है x square प्लस 3c dash, और 3c dash क्योंकि अचर है, इसलिए यह मान हम c के बराबर ले लेते हैं, तो हमारे को जो अभिश्ट व्यापक हल पर राप्त हुआ, वो है y cube बराबर 3x square प्लस c.